एक घंटे तक चौविहार का त्याग है, एक घंटे तक अनावश्यक बोलने का त्याग है। जब मैं बोलती हूँ त्याग है तो आप लोग मानसिक रूप से संकल्प करते हैं त्याग है। हम्म? तो हमारी चर्चा चल रही है जाति पांच। कौन कौन सी जातियां हैं? जाति का जाति का मतलब जाति, देखो जाति का मतलब अपन समानता भी बोल सकते हैं, जैसे गाय जाति, ठीक है। तो एक ग्रुप, एक समूह, उसको कहेंगे हम जाति। कौन कौन सी जाति हुए? एकेंद्री, द्विंद्री, तीन्द्री, चतुरेंद्री, पंचेंद्री, ठीक है। अब हम थोड़ी सी एकेंद्री की ही बात कर रहे थे। एकेंद्री, अच्छा, एकेंद्री, द्विंद्री, तीन्द्री, चतुरेंद्री तक अपन चले गए थे और पांचवा है पंचेंद्री। एक क्वेश्चन था ना इसमें, हम्म, कुछ कुछ प्रश्न आप लोगों को पूछा था, एकेंद्री, द्विंद्री, तीन्द्री, चतुरेंद्री सबका। और लास्ट में चर्चा करें जो क्वेश्चन दिया था, या पहले बोलेंगे आप लोग? लास्ट में करते। तो पंचेंद्री, पंचेंद्री देखिए, पंचेंद्री जी दो प्रकार के होते हैं, संगी और असंगी। संगी का मतलब जिसका मन होता है। एकेंद्री से लेकर के चतुरेंद्री तक नियमा, दो शब्द है, एक है नियमा और एक है भजना। नियमा का मतलब होगा ही, यूनिवर्सल ट्रूथ, ऐसा ही होता है, ठीक है, जहां पर किसी प्रकार का कोई ऑप्शन नहीं है, उसको कहेंगे हम नियमा। और भजना हो भी सकता है, नहीं भी सक, हो सकता है। एकेंद्री से लेकर के चतुरेंद्री तक सारे के सारे जीव नियमा क्या होते हैं? असंगी ही होते हैं, ठीक है। आप लोगों का मन है या नहीं है? सबका मन है या नहीं है? अच्छा, किसी के मन है या नहीं है कैसे पता चले? ये जो एनिमल होते हैं, इनका मन होता है नहीं होता है? ये भी दो प्रकार के होते हैं। अब अच्छा, किसके मन होता है और किसके नहीं होता है, उसमें यदि अपन जाएं तो उसका डेफिनेशन ये है कि दो प्रकार के जीव, एक गर्भज और एक समुच्छिम। एक गर्भज और एक समुच्छिम। गर्भज किसको कहेंगे हम?
जो गर्भ से पैदा होते हैं उनको कहेंगे हम गर्भज। जो बिना गर्भ के पैदा होते हैं उनको कहेंगे हम समूर्छिम। तो एकेंद्रीय से लेकर के चतुरिंद्रिय तक ये लोग नियमा सारे के सारे समूर्छिम ही होते हैं। अब कहाँ पैदा होते हैं, कैसे होते हैं? किसी भी जीव को, जीव की उत्पत्ति के लिए उनको एक एटमॉस्फेयर चाहिए, जिसको हम बोलेंगे योनि। एक योनि चाहिए। बिना एटमॉस्फेयर के वो पैदा हो नहीं सकते। कोई भी चीज बाहर खराब हो जाता है, फ्रिज के अंदर वही महीना महीना रह जाता है। कारण क्या है? वहाँ के टेम्परेचर को ऐसा एटमॉस्फेयर नहीं होता है कि वहाँ कोई जीव पैदा हो जाए। ठीक है, अब जैसे इसको आप दूसरे ढंग से यदि समझना है, यूँ समझ सकते हैं। बहुत बार देखते हैं अपन, ऐसे जीव नहीं है, जैसे लाइट जगाएँगे तो क्या हो जाएगा, जीव आने लग जाते हैं। ठीक है, अब वहाँ क्या मिला? लाइट का प्रकाश और बाहर का ऑक्सीजन, ये दोनों का योग मिला, उनके लिए एक योनि बन गया। जहाँ गंदगी होता है, कीचड़ होता है, वहाँ पर मच्छर आदि ज्यादा होते नहीं होते हैं, तो वो गंदगी, वो कीचड़ उनके लिए योनि बन गया। ठीक है, अच्छा एक एक चीज और बताइए, मक्खी कहाँ ज्यादा रहते हैं और मच्छर कहाँ ज्यादा रहते हैं?
गंदगी। मक्खी तो गंदगी।
मच्छर पानी।
अब मैं दूसरा ऑप्शन एक देती हूँ, अंधकार और प्रकाश। ठीक है, मच्छर प्रकाश में ज्यादा रहते हैं या अंधकार में? और मक्खी? जब भी घर में ऐसे लगे, यहाँ तो चलो होता ही नहीं मक्खी मच्छर तो मेरे ख्याल से होते ही कम है, नहीं भी है, घरों के अंदर तो होता ही नहीं है। जब भी ऐसा लगे ना बहुत मक्खियाँ हो गई है, पूरा अंधेरा कर दो, सब मक्खी फटाफट एक सेकंड में निकल जाएँगे। जब भी मक्खी ऐसे लगे हो गया, उनको अंधेरा बिल्कुल नहीं चलता है और मच्छर को प्रकाश नहीं चलता है। वो हमेशा जहाँ भी थोड़ा सा डार्कनेस होगा, अंधेरा होगा, वहाँ पर आपको मच्छर मिल जाएँगे। तो अपन बात कर रहे हैं योनि की, तो ये गंदगी है उनके लिए योनि बन जाता है। चींटी के लिए ये मीठा, जहाँ भी मीठा होगा वहाँ चींटियाँ जल्दी आएगी। ठीक है, तो इन सबको हम कौन सा जीव बोलेंगे? समुच्चय। जो अपने आप उत्पन्न होते हैं उनको कहेंगे हम समुच्चय, और जो गर्भ से उत्पन्न होते हैं उनको कहेंगे हम गर्भज। ठीक है, जो पंचेंद्रिय, तो एकेंद्रिय से लेकर के चतुर चतुरिंद्रिय तक सबकी सब नियमा क्या है?
समूर्छिम ही है, वो गर्भ से पैदा नहीं होते। और पंचेंद्रिय में दो प्रकार के, गर्भज भी होते हैं और समूर्छिम भी होते हैं। ठीक है, गर्भज भी और समूर्छिम भी। अब समूर्छिम दिखने में, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल दिया था, जैसे हाथी है, हाथी है, ठीक है, वो बिना गर्भज का है, गर्भ से पैदा नहीं हुआ है। एक गर्भज हाथी और एक समूर्छिम हाथी दोनों साथ में है, पता भी नहीं चलेगा अपन को कि ये गर्भज है और ये समूर्छिम है। दिखने में आकार प्रकार सब चीज वैसा रहेगा, अंतर सिर्फ एक चीज का होगा, एक मन वाला होगा और दूसरा बिना मन वाला होगा। अब पता कैसे चले? बहुत सारा चीज पता चल सकता है, नॉर्मल एक बार एक झलक यदि देखेंगे तो शायद अपन को पता न भी चले। ठीक है, तो ये पंचेंद्रिय की बात हो गई। अच्छा, सबसे कम डेवलपमेंट कौन से जीव का है? सबसे कम डेवलपमेंट
ठीक है।
एक इंद्रिय जीव।
तो फिर बंदा में कैसे पता चलेगी कि वो सम्मोचित नहीं है?
ये जो पंचेंद्रिय की बात है, हम्म, देखो एक झलक देख रहे हैं और अपन थोड़ी देर के लिए ही देखें तो शायद न भी पता चले।
पंचेंद्रिय की बात। मतलब उनकी पहचान की कोई तरीका है?
पहचान की अब मन वाले और बिना मन वाले,
बीज का होती है ना।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा भी नहीं, आयुष से भी बुरा होता है शायद। मेरे ख्याल से नॉर्मल अपन यदि थोड़ी देर देख रहे हैं, थोड़ी देर देख रहे हैं तो हाँ हो भी सकते हैं, होते भी हैं। उसको गर्भ से जो, हाँ एग से निकलते हैं वो सारे गर्भज होते हैं। लेकिन ये चींटियाँ मक्खी आदि है ना, लगता है कि हाँ उनका एग है, उसके अंदर से कोई ये जीव नहीं निकलते हैं, ऑटोमेटिक समुच्चय होते हैं, एटमॉस्फेयर से ही पैदा होते हैं। नहीं सारे, कोई भी, खाली हाथी की बात नहीं, कोई भी पंचेंद्रिय जीव है। मैं मैं एग्जाम्पल ये दे रही हूँ कि हाथी भी, दूसरे भी हो सकते हैं, गाय भी हो सकता है, घोड़ा भी हो सकता है, मछली भी हो सकता है, मगरमच्छ भी हो सकता है, कुछ भी।
मतलब ऐसे पहचान नहीं सकते कि वो
नहीं, अपन तो शायद लंबे समय तक देखे, उनके एक्टिविटी वगैरह देखे तो शायद हो सकता है कि पहचान में आ जाए। फीलिंग्स नहीं, देखो एक बात है, फीलिंग्स तो हो सक होता है। मन का काम क्या है? मन के तीन काम है, पता है कौन कौन सा काम है?
अतीत की स्मृति, वर्तमान का चिंतन और भविष्य की कल्पना। एक वृक्ष की टहनी या डाल को या पत्ते को तोड़ा जाता है, क्या उसको कष्ट होता है? हाँ या ना? एक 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 इंसान की अंगुली कट गई, अंगुली कट गई यानी कुछ भी हुआ, ठीक है, उसके दर्द में और उस वनस्पति के दर्द में क्या अंतर आएगा?
मनुष्य अपना दर्द
राइट।
मनुष्य उसका वनस्पति का दर्द नहीं होगा उसमें असर नहीं होगा।
अब मान लीजिए किसी के निमित्त से हुआ है, एक बात सुनिए, किसी के निमित्त से आपको दर्द हुआ है, वो दर्द तो मिट गया, उसकी स्मृति बनी रहेगी, उसने मुझे तकलीफ दिया, वो वनस्पति ये नहीं स्मृति करता रहेगा, उसने मुझे तकलीफ दिया, वो इस स्मृति में बैठा नहीं रहेगा, दर्द हुआ खत्म, ठीक है। तो ये स्मृति, चिंतन, कल्पना, ये किसका काम है? ये मन का काम है। तो संगी मनुष्य ये तीन चीज, और ज्यादातर किसमें रहते हैं बोलिए? इंसान की बात यदि लें, ज्यादातर किसमें रहते हैं? भाभी जी आप अपना स्थान बदल सकते हैं, हैं? पता हो तो पता है, मुझे भी सुना है। ज्यादातर किसमें रहता है मनुष्य?
मतलब
एटी परसेंट आप खुद ध्यान देना पास्ट की स्मृति में, ठीक है। कोई अच्छी स्मृति है तो उसको लेके सोचते रहेंगे, और कोई ऐसी वैसी स्मृति है तो उसको लेके सोचते रहेंगे। और कोई बहुत ज्यादा ख्वाहिश वाला इंसान है, वो क्या बोलते हैं, आसमान में वो महल बनाने वाला, वो किसमें रहता है?
वो कल्पना
बस मुझे ये करना है, अब ये करना है, ये करना है, ये करना है, फिर मेरा ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो कल्पना लोक में करते रहते हैं। सबकी सब कैपेसिटी नहीं होती है। भविष्य की कल्पना करना, कुछ प्लानिंग करना, ये सब सबके बस की बात होती है क्या? कुछ लोग को बोलेंगे भाई तुम ये इस चीज को लेकर के दस सेंटेंस बनाओ, क्या वो फटाफट बना लेगा? वो कल्पना लोक में जो रहता है ना, वो क्या करेगा, फटाफट बना देगा। तो दो चीज में हम जो कि सेंसलेस टाइम वेस्ट के अलावा कुछ नहीं है, अतीत की चाहे स्मृति करें चाहे भविष्य की, क्योंकि अतीत तो पास्ट हो चुका और भविष्य अनागत है। तो यदि हम मतलब वर्तमान में नहीं है, भविष्य की कल्पना कर रहे हैं, तो जो वर्तमान में है वो भी जा रहा है और जो भविष्य में हो सकता है उससे भी वंचित है।
ठीक है, तो मन की बात जो अपन कर रहे हैं, मन का काम ये तीन है, स्मृति, चिंतन और कल्पना। ठीक है, गर्भज और समुर्छी। अच्छा, अब पंचेंद्रिय के, हाँ एग्जैक्ट परिभाषा।
नहीं मतलब सांस्कारिक परिदृश्य में उपयोग क्या है, क्यों है?
अच्छा देखो, एक और बात है, क्यों का बत, मतलब नहीं है हमको, जो भी चीज है, जो चीज फैक्ट है ये भगवान ने बता दिया है। ए, एक चीज यहाँ भगवान ने बता दिया, इस, इस संदर्भ में एक मेरा क्वेश्चन है, इंद्रधनुष आप लोगों ने देखा है? सब, सबने देखा है? विशाल जी, क्या रियल में इंद्रधनुष होता है?
मिरर के रिफ्लेक्शन से।
तीर्थंकर, तीर्थंकर इंद्रधनुष को देख सकते हैं? देखो एक, एक, एक मजेदार बात सुनो, रेनबो, रेनबो,
You mean rainbow ना? हाँ।
ठीक है, एक बात सुनिए, तीर्थंकर इंद्रधनुष को नहीं देख सकते,
उनको सारे कलर आपने लगाए
रिफ्लेक्शन होता है।
वो बात नहीं है, जो फैक्ट है वही देख सकते हैं। जो, जो माया है ना, जो ऐसे ही अपन को कुछ दिख रहा है, जो फैक्ट नहीं है वो नहीं देख सकते।
सनलाइट और उससे जब बनता है तो
सनलाइट और मिरर के रिफ्लेक्शन से।
इनफैक्ट रियलिटी तो ये है कि लाइट एग्जिस्ट ही नहीं करती है इन इट्स करंट फॉर्म।
हाँ, उसका नहीं है ना, बोल रहे ना आप कुल मिलाकर के।
नहीं, रियलिटी ये है कि white light doesn't exist, it shouldn't exist.
Hmm.
It should exist as infrared spectrum, मतलब basically the spectrum of a light. That is a reality as per physics.
हम्म, तो मैंने जो सुना है तीर्थंकर इंद्रधनुष को, अच्छा कोई किसी के मान लो कोई, हम्म, जो भी ऐसे अननेसेसरी है जो भी चीज है वो उसको नहीं देख सकते, जो फैक्ट होता है वही चीज वो देख सकते हैं। अब जो पीयूष जी का जो क्वेश्चन है समूर्छिम जीव की बात, समूर्छिम जीव की उपयोगिता की तो बात अपन करेंगे। परस्परोपग्रह जीवाना, इस संसार में एक तो जो भी जीव है अपने अपने कर्मों को भोगने के लिए, ये एक जैसे कोई व्यक्ति पाप करता है, किसी को मारा या गलत काम किया तो उसको भोगने के लिए कहाँ जाता है? जेल। उसको भोगने के लिए वो जेल जाता है, उसका एक पनिशमेंट है। तो वैसे ही ये चार गतियां, चौरासी लाख योनि या चौबीस दंडक, ये क्या है? ये कर्मों को भोगने का ये प्लेस है, स्थान है। बहुत ज्यादा पुण्य किया तो उसको भोगने के लिए देवलोक, बहुत ज्यादा पाप किया तो उसको भोगने के लिए नरक। ये सब कर्म भोगने के स्थान है। भोगते हैं कर्म, नए सिरे से बांधते हैं, फिर हमारा रिबर्थ होता है। जैसे किए हुए कर्म होते हैं उसके अनुसार हमको वो स्थान मिलता है। अब ऐसे देखो आप, मोर है, कैसा रंग बिरंगा उसका होता है, तितली है, बटरफ्लाई है, उसका बॉडी कैसा होता है। ये किसने बनाया? कोई चित्रकार बैठ के बनाता है? किसने बनाया है?
प्रकृति।
प्रकृति कौन है?
नेचर।
कोई बैठा है क्या बनाने के लिए?
के साथ में
ये सब सारे के सारे व्यक्ति का अपना खुद का नाम कर्म, मतलब कर्म कुल मिला के बात इतनी है, टोटल सारा खेल किसका है? कर्मों का। तो कौन सी जाति एक इंद्रिय में, दो इंद्रिय में, तीन इंद्रिय में, चतुर्इंद्रिय में कहाँ पैदा होंगे, कौन ले जा रहा है, ले जाने वाला कौन? व्यक्ति का अपना कर्म। ठीक है। अब रही बात उपयोगिता की, एक खाली अव्यवहार राशि का जो जीव है ना, वो किसी के कोई काम नहीं आता। व्यवहार राशि के जो भी जीव हैं, एक बार अपन पूरी सेशन व्यवहार और अव्यवहार पे चर्चा किए थे। व्यवहार राशि के जो भी जीव हैं सब एक दूसरे के उपयोग में आते हैं। छिपकली है, वो अपना पेट किससे भरती है? मक्खी मच्छर सारे, मक्खी मच्छर भी तो अपना पेट भरते हैं। इसको बोलते हैं परस्परोपग्रह जीवाना में एक दूसरे के सब उपकार कर रहे हैं। और रही बात क्यों है, क्यों है नहीं, बस है, मनुष्य क्यों है? अपना अपना कर्म भोगने के लिए पैदा होते हैं। हाँ, मनुष्य की सबसे खास क्वालिटी यदि है, दस चीजें जो किसी को जल्दी से मिलती नहीं है, वो दस चीजें क्या क्या है जिसको हम एक्सेप्शनल बोल सकते हैं? कौन कौन सी चीजें हैं? आप ऐसे ही कोशिश करो गिनने का।
हम्म,
पहला मनुष्य जीवन, मनुष्य भव, ठीक है।
अच्छा।
अच्छा, एक बात, मेरा एक प्रश्न यहाँ और है, मनुष्य भव दुर्लभ नहीं है, क्योंकि मनुष्य भव तो वो भी हैं। हाँ, समुच्चय की जो बात अपन कर रहे थे, एक तो वो हुआ कि जो हाथी आदि मैंने कहा जो असंगी होते हैं, गर्भज नहीं होते, ठीक है। दूसरा देखिए, मनुष्य भी समुच्चय होता है। कौन सा मनुष्य होता है? मनुष्य भी, मनुष्य दो प्रकार के, गर्भज और समुच्चय। तो वो समुच्चय कैसे होते हैं, कहाँ पैदा होते हैं?
चौदह।
मनुष्य के ही मल मूत्र श्लेष्म कफ आदि चौदह जो स्थान है वो उस पर चौदह स्थान, यानी जैसे मान लो बाहर बाहर कहीं श्लेष्म कर दिया, कफ कर दिया, तो उनमें जो उनमें पैदा हो वो स्थान उनके लिए योनि स्थान बनता है।
अड़तालीस मिनट के भीतर भीतर उनमें जीव पैदा हो जाते हैं। तो कभी भी आप लोगों ने यदि ध्यान दिया होगा, जैसे कोई भी जो बहुत अवेयरनेस वाले होते हैं, मान लो रास्ते में किसी को कफ आ गया, कहीं थूक रहा है, तो वो जल्दी से थूक के खाली नहीं छोड़ेंगे, उसके ऊपर मिट्टी डाल देते हैं। क्यों? ताकि उसमें किसी प्रकार का कोई जीव जिनावर पैदा न हो, कोई मक्खी मच्छर उसके निमित्त मरे नहीं। और उसमें समुच्चिम मनुष्य की बात अपन कर रहे हैं, तो उन उन चीजों में ये समुच्चय मनुष्य पैदा हो जाते हैं। ठीक है, अब उनकी संख्या तो अपन सोच ही नहीं सकते, असंख्य मनुष्य उसमें पैदा होते होंगे। कभी अपन भी वो समुच्चय मनुष्य बने होंगे, इसलिए बोलते हैं मनुष्य जन्म दुर्लभ नहीं।
आंखों से दिखाई नहीं देता है।
नहीं, वो सूक्ष्म होते हैं पहली बात। दूसरी बात, उनके साढ़े तीन पर्याप्ति होके वो मर जाते हैं, पर्याप्ति भी पूरी नहीं हो पाती।
मतलब मनुष्य क्यों बोलते मनुष्य
हाँ, वो नहीं नहीं, जीव नहीं, मनुष्य ही होते हैं सब।
क्यों?
एक गर्भ में, मनुष्य के गर्भ में एक जीव पैदा होता है। पहले दिन जिस दिन वो जन्मा, उसको क्या बोलेंगे? मनुष्य का बच्चा ही तो बोलेंगे, है ना। एनिमल का है तो एनिमल का होगा, मनुष्य का है तो मनुष्य का होगा। और डे वन से ही साइंस ने तो काफी प्रूव कर दिया, डे वन से ही पता चल जाता है कि वो कितना है क्या है। और अपनी की जब पर्याप्ति की बात करेंगे तब अपन बात करेंगे कि वो पहले ही क्षण जैसे ही आके, अब जैसे मकान बनाते हैं तो जैसे ही मकान बनाने के लिए इंसान प्लानिंग करेगा तो वो सारी सामग्री कलेक्ट करता है। तो डे वन और पहले ही क्षण जैसे वो पैदा होता है तो वो सारी सामग्री कलेक्ट करता है, यानी पांच पर्याप्ति, आहार, शरीर, इंद्रिय, श्वास, भाषा, मन, वो पहले क्षण सब कर लेता है। तो वो उसको, वो मनुष्य होता है, वह समूर्छित मनुष्य है, गर्भ से पैदा नहीं हुआ है, बिना गर्भ के हुआ है, मन नहीं है उसका। एक क्या है कहेंगे अपन, वो अमन वाला है। समूर्छित जितने भी होंगे सारे के सारे बिना मन वाले। तो एक मनुष्य जन्म, दूसरा पांचों इंद्री का होना, ठीक है, तीसरा
सोचना।
मनुष्य पंचेंद्रिय तो चलो मन के अंतर्गत आ गया वो।
उत्तम
हाँ देखो आर्य क्षेत्र दो चीज है, आर्य क्षेत्र और अनार्य क्षेत्र। जहां पर धर्म, कर्म, आत्मा, ईश्वर, पुनर्जन्म, पूर्वजन्म, इन सब में विश्वास करते हैं उसको कौन सा क्षेत्र कहेंगे हम? आर्य क्षेत्र। जहां पर ये सब बिलीव नहीं करते हैं उसको कहेंगे हम अनार्य क्षेत्र में। तो आर्य क्षेत्र में उत्पन्न होना, आर्य जाति में उत्पन्न होना, क्या
ये आर्य क्षेत्र अभी लंदन आर्य क्षेत्र में होगा या
देखो बात, अब बात ये है कि जो भगवान ने जिस समय जो साढ़े पच्चीस देशों को आर्य क्षेत्र माना है, ठीक है, अब वो साढ़े पच्चीस देश वैसे देखा जाए तो जो नाम भगवान ने आगम में जो बातें आई है, अब नाम भी बदल गया होगा। वैसे देखा जाए तो ये अनार्य क्षेत्र ही है। अब आधुनिक दृष्टि से देखें जहां धर्म आदि कर पा रहे हैं तो उसको कोई भी चीज हमारा भाव न बढ़ाए, इतना हमको अवेयरनेस रखना चाहिए, भाव बढ़ाने का कारण न बने। जो खाली साधु संत, जैसे अभी समणी जी की बात एक बार छोड़ते हैं, जब समणी जी नहीं थे या कुछ, तो लोग पेरेंट्स वगैरह जो खाली साधु संतों में रहते हैं वो यहाँ जल्दी से आना नहीं चाहते। किस लिए? साधु संत नहीं मिलते। तो आर्य क्षेत्र, ठीक है। चौथा, हाँ, उत्तम कुल, क्योंकि जाति कुल ये सारे बहुत मायने रखते हैं। मैं कई बार एक बात कहा करती हूँ, जैसे एक संकल्प यदि आप करते हैं, मेरे घर से कोई एक दीक्षा ले, मेरे घर से कोई एक दीक्षा ले, बीस साल के भीतर ऊंचे देवलोक के देवता हो सकता है, ये वैमानिक देव नौ जो ग्रैवे या अनुत्तर विमान के, वो देवता आपके घर आके पैदा होंगे। किस लिए? वो वहां विलाप देवता भी तीन कारणों से रोते हैं। एक रोने का कारण होता है कि भाई मैं मनुष्य जन्म में मैंने अपने जीवन को सार्थक नहीं किया, साधु जीवन स्वीकार नहीं किया, स्वीकार भी किया तो लंबा साधु जीवन स्वीकार नहीं किया। अब वो ढूंढते हैं मुझे कहाँ जन्म लेना है। धार्मिक परिवार हो जहाँ अच्छे धर्म के संस्कार हो, जहाँ पर उनको लगता है कि हाँ यहाँ मुझे वापस दीक्षा का योग मिल सकता है, वो तो ऊंचे देवलोक के देवता भी वहां के जन्म लेते हैं। तो जाति और कुल, उत्तम जाति या आर्य कुल आर्य जाति बोल सकते हैं, ऐसे क्षेत्र को देवता भी तरसते हैं हम वहां आके जन्म लें। ठीक है, और और क्या क्या हो सकता है?
है? हाँ, श्रवण।
पिछले जन्म की स्मृति या पिछले कर्मों का।
नहीं नहीं, उसको उसको हम दस दुर्लभ में नहीं, ठीक है, मतलब स्मृति हो भी गई। अब इसमें एक चीज है, हमने लाइफ को इतना आइडल बना लिया, इतना धर, धर्ममय बना लिया, पिछला स्मृति आए तो क्या और नहीं आए तो क्या। जो जो कंफ्यूज रहते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए, कोई उनको डायरेक्शन नहीं मिलता है, तो उनके लिए काम कर सकता है। अच्छा देखो मैं पिछले जन्म में ऐसा था या अच्छा कर्म किया इसलिए मुझे आज अच्छा घर ये सब मिला है। दोनों चीज हो सकता है, माइनस पॉइंट को देख करके लाइफ को और अच्छा बनाना, प्लस पॉइंट को देख करके भी अपने चीज को। ऐसा बहुत घटनाएं आती है, जैसे एक बहुत देव कुमार जैसा, मतलब ये सोचो कि राजा महाराजा जैसे घर में कोई एक जीव पैदा हुआ है और वो एकदम कभी धूप भी नहीं देखे ऐसा, और एकदम सुख सुविधा में रहने वाला। पास में ही कोई उपाश्रय था और वहां से आगम स्वाध्याय की आवाज आ रही है। वो सुनते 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 वो एकदम ध्यान में चला गया, कहीं मैंने सुना है, कहीं मैंने सुना है, कहीं मैंने सुना है, ठीक है, अब कहीं मैंने सुना है, ऐसे करते करते उसको अपना साधु जीवन याद आ गया। वो कभी साधु था, अब मर करके वो ऊंचे देवलोक में नवग्रहक में उत्पन्न हुआ था। मन में तड़प क्या पैदा हो गई, वो सारी सुख सुविधा देवलोक दिखने लग गया। अब जाने की इच्छा कहाँ है? अब ये सुख सुविधा एकदम तुच्छ लग रहे हैं, क्योंकि देवलोक के सुख सुविधा कल्पना नहीं कर सकते हैं। देवलोक के सुख सुविधा के लिए जो बात आती है, एक सबसे ज्यादा सुखी ये संसार में कौन है? चक्रवर्ती। सुख भोग सुख सुविधा की दृष्टि से एक चक्रवर्ती जिसके पास सुख सुविधा की कोई कमी नहीं है। एक शब्द में यदि उसकी सुख सुविधा वैभव की कल्पना करें अपन, एक समय के भोजन में बहत्तर मन हींग का बघार लगता है, इतना सब उसके सब प्रजा या उसकी रानियां, इतना सब छह खंड के राजा होते हैं। बोलते हैं वो चक्रवर्ती भी किसी देवता के नख का स्पर्श भी नहीं कर सकता, देवता के नख का स्पर्श भी नहीं कर सकता। अब आप ये सोचो, यहाँ कितना भी सुख सुविधा हो जाए, देवलोक के सुखों के साथ तो हम तुलना कर ही नहीं सकते। अब वो व्यक्ति जिसके मन में आ गया कि मुझे ये नौ ग्रैवेयक में जाना है, तो क्या किया, साधु बनना है। अब घर वाले अनुमति तो देंगे नहीं। वो पीछे से कूद के गया साधु के पास कि मुझे आप दीक्षा दे दो। इतने सुखों में पला है कि वो साधु जीवन के कष्ट को सहन नहीं कर सकता। दीक्षा लेके उसने संथारा पचक लिया। अच्छा युवा सिर्फ किसके लिए साधु बना है? देवलोक जाने के लिए है। हाँ, साधु का मतलब यह अलका जी, नहीं, ए, एक मिनट एक मिनट, क्या नियम नहीं पाला?
साधु तो नियम नियम निभाए
साधु का मतलब है कि सुनो एक बात सुनो, साधु का मतलब है कि पंच महाव्रत का पालन, ठीक है, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह।
हिंसा कहाँ हुई यदि उसने संथारा पछा तो हिंसा थोड़ी
क्यों हिंसा क्यों हुई, एक बात मुझे
हम्म, हिंसा वो तो हिंसा
नहीं, संथारा का कारण कि
बताइए।
पर वो संथारे में भाव भी तो वो रहने चाहिए ना बंदा
शरीर साथ नहीं दे रहा है, शरीर का शरीर का काम खत्म हो गया।
हाँ, सुसाइड नहीं किया है, उसको देवलोक जाना है, ठीक है।
अब
अब देवलोक की लालसा से वो साधु बना, अब साधु जीवन के कष्टों को नहीं सहन कर सकता। एक बात है, देखो मेरी बात सुनिए, ए, एक बात सुनिए, सुसाइड होता है वो आवेश में होता है, संथारा होता है वो समझ पूर्वक होता है। दोनों को हम एक तो मान ही नहीं सकते। अब रही बात,
नहीं, दोनों क्या कहने को दोनों, लेकिन इस इस उदाहरण में।
और इसमें भी बहुत सारी बातें आती, देखिए साधु को भी सुसाइड कर सकता है साधु, उसके लिए बहुत सारे हैं नियम कि भी कोई भी ऐसी कोई आपदा आ गया तो साधु सुसाइड कर ले। जैसे वो धारिणी का आता है ना, चंदन बाला और धारिणी, उसकी माँ धारिणी का, उनका वो किडनैप कर लिया था सारथी ने, तो उसने अपना जीभ खींच करके अपने प्राण दे दिए। उस सुसाइड को सुसाइड नहीं मानेंगे। जो अपने सील की रक्षा के लिए यदि सुसाइड भी करते हैं तो उसको सुसाइड माना ही नहीं गया है। हाँ बोलिए। संतारा पचगल, हाँ, जाने के लिए।
क्योंकि वहाँ बहुत सुख है, तो वो सुख के पीछे ही जा रहा है, जबकि इंटेंशन तो ये होना चाहिए ना कि मेरे कर्मों को, मुझे मेरी आत्मा को उससे दूर करना है।
हम्म।
बट अगर उसका इंटेंशन है कि मैं वो वाले ये सुख छोड़ के मैं कहीं और के सुख भोगने जा रहा हूँ, तो ये तो इंटेंशन तो सही नहीं है।
नहीं नहीं, बात एक इसमें एक बात और ध्यान दो, इसमें देखो एक होती है निर्जरा, एक होता है पुण्य। मोक्ष के लक्ष्य से नहीं किया तो उसके अकाम सकाम निर्जरा तो है ही नहीं, उसके साथ मोक्ष से जुड़ा हुआ है ही नहीं।
तो मतलब उसका संथारा इतनी जल्दी
जिस चीज को पाने के लिए किया वो चीज उसको मिल गया है।
ये संथारा उसने पचका जरूरी थोड़ी ना संथारे एंड तक उसके भाव संथारे तक के बने रहेंगे।
उसको खाली वही दिख रहा है जिसका जो एम बन जाता है ना। आज ये लोग बच्चे लोग जो पढ़ते हैं, आईएएस ऑफिसर का जो एग्जाम देते हैं, बहुत टफ टफ ये डॉक्टरी का पढ़ते हैं, उनको कुछ दिखता है क्या? खाली पढ़ाई पढ़ाई। मैं तो एक बार एक बात बोली थी मैं, ये जो साइकोलॉजिस्ट वगैरह होते हैं, साइकिट्रिस्ट होते हैं, मैं सोचती हूँ उसकी पढ़ाई करते करते वो बच्चे भी बहुत बड़े साइकिट्रिस्ट बन जाते हैं। इतनी पढ़ाई, इतनी पढ़ाई, इतनी पढ़ाई, पागल से हो जाते हैं, कुछ दिखता ही नहीं है।
मतलब मतलब पूरा एम लेके ही वो
एम लेना तब तक उनको पता नहीं है क्या होगा, ठीक है। फिर भी अब बोलते ना, इधर कुआं और इधर खाई, अब क्या करे। अब जैसे एक बार एक लड़की को, इंडिया की बात है, मैं ऐसे ही कोई दीक्षा की बात बता रही थी, मैंने कहा देखो संसार में तो वो क्या पड़ा है, बंधन ही बंधन है। तो एक जस्ट दो साल हुआ था किसी को शादी हुए, वो लड़की आई हुई थी। उसने कहा कि देखो मेरे हिसाब से तो बिना बैरागे भी दीक्षा लेना चाहिए। सांसारिक जीवन क्या है, एक तरफ कुआं है तो दूसरी तरफ खाई है। उसने एक बात कही। अब वो फंसी गया, घुसी गया, अब क्या करे, ना घर का और ना बोलो बात सही है नहीं है, हाँ या ना करो तो सही।
ऐसा तो नहीं
ऐसा ही है। एक बात सुनो, भगवान ने कहा है, हम नहीं कह रहे हैं। जन्म दुखम जरा दुखम रोगाय मरणानिय अहो दुखो हु संसारो। भगवान ने कहा ये संसार दुखमय है। बंधन के अलावा संसार में क्या चीज है। रही बात परिवार की, अनादिकाल से देखिए कितने जन्म ले चुके हैं आप लोग, अनंत कर, अनादिकाल से अनंत जन्म ले चुके हैं। परिवार कितनी बार बनाए हैं? अनंत बार। अनंत बार ये बीवी बच्चा ये हस्बैंड ये सब चीज हुआ है। किसको किसको याद रखे हो? उन्हीं के लिए वो करते जा रहे हैं, वो बनाते जा रहे हैं, उन्हीं के लिए जीते जा रहे हैं। राइट या रॉन्ग? इतना सा सोचो, आप लोग इंडिया से यहाँ आए हैं, आपके पेरेंट्स वगैरह इंडिया में बैठे हैं, ठीक है। अब आप किसके लिए जी रहे हो? बच्चे और बीवी के लिए। आपका बच्चे के लिए आप जी रहे हो, बच्चा बड़ा होकर के वो किसके लिए जिएगा? वो अपने बच्चे और बीवी के लिए जिएगा। जिसको आप अपना मान रहे हो, कल को अपना होगा क्या? आजकल के बच्चे की मैं कई बार नित्य प्रिया जी को बोलती हूँ, आजकल के बच्चों का खाना क्या है? मैगी, पिज्जा, पास्ता, नूडल्स, ठीक है। मैंने कहा दस साल बाद साधु को भी क्या खाना पड़ेगा? <laughs> ये आपके जनरेशन तक तो ठीक है, उसके बाद का जनरेशन का साधु का क्या होगा बोलो? फिर नए जो साधु बनेंगे ठीक है, उनका भी खाना वही होगा, ठीक है, हैं,
आने वाले वाले।
बहराने वाले वही होंगे, लेकिन जो पुराने हैं उनका क्या होगा? आज जिन्होंने टेस्ट भी नहीं किया है, ठीक है, आज मुझे पता नहीं इसका टेस्ट क्या है, क्या होगा पता नहीं, जो भी है पता नहीं जो।
तो मैडम आपको देवलोक दिखता है।
हाँ, मुझे तो एक बात सुनो, मैं अपनी यदि बात कहूँ, आज के डेट में अभी मैं यहाँ हूँ, मेरे को कल का कुछ दिखता भी नहीं है, सोचती भी नहीं।
आपको देव
तो वही मैंने एक बात कही ना, लोग पता नहीं भविष्य की कल्पना कितनी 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 कर लेते हैं, कुछ भी नहीं पता, या तो दिमाग ही नहीं चलता है, हैं?
कभी कभी ज़्यादा चल जाता है।
तो ऐसा लगता है कि ठीक है बस प्रेजेंट में है, जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, मस्ती से आनंद में है, तो कल का क्या होगा। फिर भी जस्ट ये, ये जो खाने को लेकर के जस्ट मेरे कई बार आता है, मैंने कहा बच्चों का जो हालत है ना, 365 दिन यही खाना चाहिए। तो चलिए जो भी है, हम्म, तो अपन बात कर रहे हैं आर्य क्षेत्र, आर्य कुल, आर्य जाति, ठीक है, पंचेंद्री, हाँ, शरीर से स्वस्थ होना, पंचेन, हाँ, निरोगी काया, काया का स्वस्थ होना। एक दिन भी सिर दुखता है, आप डेली सामायिक करते हैं, मन में क्या आएगा, आज सिर दुख रहा है, चलो आज सामायिक छोड़ दो, और सब काम करेंगे, लेकिन आज सिर दुख रहा है, आज प्रवचन में जाना छोड़ दें, पैर दुख रहा है, बाकी सब चीज करना पड़ रहा है, लेकिन जो चीज करना चाहिए उसके लिए हमारे विकल्प नहीं आता है। तो आरोग्य का होना, लंबा आयुष्य का होना, क्योंकि अपन देखते हैं कि बहुत कोई कोई तो वो गर्भ में ही मर जाते हैं, कोई जन्म लेने के साथ मर जाते हैं। तो लंबा और शुभ दीर्घायु का होना, ये भी देखिए एक दुर्लभ चीज ही मान सकते हैं अपन। सुनना, श्रद्धा का होना, कुछ ऐसे भी हैं देखिए, जैसे यहाँ तो चलो सब सुनते हैं, आ भी गए बच्चों को छोड़ने के लिए, मैं कई बार बोलती हूँ फ्राइडे को आते हैं वो बड़ी बात नहीं है, जो संडे को आए। और वैसे देखें बड़ी बात है, आपके बच्चों ने आपको धार्मिक बना दिया, सुनते तो हैं ही, कान में दो शब्द पड़ते ही हैं, है ना, दो शब्द कान में पड़ते ही हैं। अब कॉन्शियस कितने हैं आप लोग? बच्चों में अच्छे संस्कार आए उसके लिए कितने कॉन्शियस हैं? अपने लिए कॉन्शियस होते ना तो आप संडे को भी आते।
बात सही है नहीं है? और देखो हम तो देखो पैरेलल, अब बच्चों के लिए कॉन्शियस यहाँ है तो वो भी करना चाहिए पैरेलल, दो सेशन चलता है, बड़ों का भी और संडे को भी दोनों सेशन चलता है, बड़ों का भी और बच्चों का स्पेशल सेशन चलता है। वो कई बार मैं बता, बोलती हूँ, ये जैसे रावण, जब नारद जी लंका गए थे तो रावण अपना सारा चीज दिखा रहा था, देखो ये मेरा आयुधशाला है, ये मेरा व्यायामशाला है, ये मेरा शस्त्रशाला है, सब चीज एक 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 दिखा रहा था। नारद जी ने पूछा एक बात बताओ, संस्कारशाला है या नहीं? बोले वो तो नहीं है। क्या कहा नारद जी ने? ये सारी शालाएं तुम्हारे विकास का कारण नहीं, उत्थान का कारण नहीं, ये विनाश का कारण बनेगी। संस्कार शाला बहुत जरूरी है, और कुछ करें ना करें तो बच्चों का कम से कम ये दस साल तक, बारह साल तक देखिए, जो थोड़ा सा एकदम बोलते हैं कच्चा मिट्टी का जैसे घड़ा होता है, चाहे जैसा हम उसका निर्माण कर सकते हैं। और रही बात खुद का ज्ञान क्यों जरूरी है, कुछ होगा तभी हम दे पाएंगे, तभी हम उनके कुछ नया न्यू ज्ञान दे पाएंगे। चलिए तो अपन शुभ दीर्घायु का होना, आरोग्य का होना और धर्म श्रद्धा, धर्म सुनना बड़ी बात नहीं, सुन करके
आचरण में
श्रद्धा का होना, पहली बात श्रद्धा होगी, उसके बाद हम उसको आचरण में ला सकते हैं। अब एक चीज जो मूल बात सोचने की है, अच्छा जाति में रहना अच्छा है या बिना जाति के? हम जाति पांच की बात कर रहे हैं, जाति में रहना अच्छा है या बिना जाति के रहना अच्छा है?
जाती है।
बोलिए।
बिना जाति के बिना जाति के अच्छे होंगे।
हाँ,
हर कोई केंद्र से पंचेंद्रिय के बीच में होगा तो बिना जाति का
बिना जाति के मोक्ष के जी होंगे। हाँ अनिकेत जी बोले।
हम तो बोलते कि जन्म लेना और जैन धर्म में पैदा होना सबसे ज्यादा अच्छी बात लेकिन उन्होंने ये नहीं सोचना चाहिए कि सभी मनुष्य समान है।
हाँ
तो हम जब बोलते हैं कि आर्य कुल और आर्य जाति तो हम मनुष्यों का भेद नहीं करते।
अच्छा देखिए अनिकेत जी, लोग नॉनवेज खाते हैं, कितने परसेंटेज लोग ऐसे हैं कि जो नॉनवेज नहीं खाते? बहुत कम। इसका मतलब हुआ कि अपन एक बात और मैं सोचती हूँ कि नॉनवेज का मैं लोगों को त्याग कराती हूँ, मन में विचार आ सकता है समझ नॉनवेज का तो खाते ही नहीं है, उसको त्याग करें या ना करें। आत्मा, ये हमारी जो आत्मा है, कितने जन्मों से इसको नॉनवेज की संस्कार है। आज हम मनुष्य जन्म है, आज हम जैन कुल में हैं, आज हमको समझ है कि नॉनवेज नहीं खाना चाहिए। क्या जितनी बार इस आत्मा ने जहां जहां जन्म लिया, क्या ये प्योर वेजिटेरियन रहा है?
हाँ या ना? ये सबकॉन्शियस माइंड, ये आत्मा में कितने अनादिकाल के संस्कार जमे पड़े हैं। और नॉनवेज खाना लोगों को नथिंग लगता है, और जो जैन ऐसे ही माहौल में रहे हुए हैं, ठीक है। अब मान लीजिए जैसे कुछ जैसे केक है जिसमें नॉनवेज है, मुझे नहीं लगता है कि जो बहुत ज्यादा सोल कॉन्शियस नहीं है वो इंग्रेडिएंट्स को पढ़ता है क्या। अभी भी यहाँ इतने लोग हैं, मैं किसी को नहीं पूछ रही हूँ कि आप लोग प्योर वेज हैं या नॉन वेज हैं। खुद एनालिसिस करने की चीजें हैं कि हम पार्टी फंक्शन में जाते हैं, ये केक वगैरह होता है, सब बाहर का केक होता है। कभी विकल्प आया है कि हम उसको देखें, ये बिस्किट वगैरह लाते हैं। अच्छा, केक तो सामने वाला चाहे तो रेडीमेड बनाया हुआ लाता है, पार्टी फंक्शन में सब जगह जाते हैं। बताइए, कभी आप सोचे हैं एक क्षण के लिए कि पता नहीं कैसा केक होगा? कभी पूछते हैं?
पूरा
हैं? अच्छा,
एगलेस पूछते हैं।
नहीं कितने भी किसी के भी पार्टी फंक्शन में जाए,
नहीं नहीं खाएँगे।
यहाँ पे करना भी इजीली अवेलेबल है।
यहाँ एक आदमी ने कंपनी खोल दी है इसके नाम पे, लिस्टेड कंपनी है, तीन सौ करोड़ का रेवेन्यू है, तीन सौ पाँच सौ करोड़
नहीं नहीं वो अलग बात है। अच्छा,
London Companies with eggless cake
हम्म,
शॉप का नाम ही रख दिया एगलेस केक।
उस कंपनी का हो तो ही
और किसी प्रकार का उसमें कोई ऐसा चीज नहीं। वाह, बहुत ही बढ़िया है। यदि कॉन्शियस है तो मैं सोचती हूँ बहुत ही अच्छा है, सब चीजों को देख के खाते हैं,
सारी चीजें
हाँ।
हैं बिस्किट वगैरह भी।
बिस्किट्स वगैरह
यूके में ये बहुत अच्छा है कि
हम्म।
ये यहाँ इसलिए शुरू हुआ क्योंकि लोगों को एलर्जी बहुत होती है, तो इस वजह से ये लोग इंग्रेडिएंट सारे
हम्म, हम्म, हम्म।
एलर्जी के।
चलो, लोग तो एलर्जी के कारण, और आप लोग उससे उससे घृणा है इसके लिए या पाप से बचने के लिए?
हम तो पाप से बचने।
दोनों है, मतलब दोनों है।
संस्कार से आया।
संस्कार से आया है, हैं? हम्म, दोनों चीजें वो बस वो एक बचपन से वही सुनते आते हैं कि नहीं खाना है, नहीं खाना है। और मैंने बहुत बार ऐसा भी देखा है, देखिए बच्चों को, मुझे अभी यहाँ के बच्चों से तो मेरा इतना इंटरेस्ट इतना नहीं किया मैंने, वहाँ वहाँ यूएस के बच्चों को ऐसे जो पेरेंट्स बताते हैं कि कहीं भी कुछ लेने जाते हैं, वो कोई भी चीज उठाएँगे और अपने दो साल के, ढाई साल के, तीन साल के बच्चे पेरेंट्स को बोलते हैं कि मम्मी इसमें देखो कोई एग तो नहीं है।
अभी तो सब इंडिया जाता है, इंडिया में भी सामान लेते हैं ना तो पीछे इंग्रेडिएंट्स देखते हैं, इसमें टैग है या नहीं है वहाँ पे।
हाँ।
ग्रीन साइन देखते हैं इंडिया में तो बहुत इजी है और ग्रीन साइन लगा हुआ
हाँ ग्रीन होता है इंडिया में ग्रीन
अब पता नहीं, देखो एक बात और है, सुने सुने, इंडिया का इजी नहीं है, इजी इजी यहाँ का है।
इंडिया में नहीं
इतना सा भी, अब जैसे मान लो एक हमने देखा एक ही फैक्ट्री में पास पास में दो मशीनें हैं, ठीक है, एक में नॉनवेज का कुछ है और इधर जैसे काली मिर्च का जो बोतल होता है उसमें ये लिखा रहता है कि पास के उसमें से कुछ आया हो तो पता नहीं, मूल में ये प्योर वेज है, ठीक है।
नहीं
तो
मैं बात त्याग के नहीं कर रही हूँ, करो या नहीं करो, यानी इतना सा भी कुछ मिला है ना वो इंग्रेडिएंट्स में लिखा रहेगा।
Made in the same factory
एलर्जी के हिसाब से।
और हाँ फैक्ट, और जहां तक नहीं लिखने की बात है ना, बहुत सारी चीज ऐसा है जो मटेरियल कंटेंट डाला जाता है। अब लोग घर में चॉकलेट बनाते हैं, अब क्या करते हैं, वो सामग्री सब बाहर की रहती है, उसको बस पिघाल दिया और उसको एक आकार दे दिया, और क्या बोलेंगे ये घर का होममेड चॉकलेट है। अरे वो इंग्रेडिएंट्स में क्या है आपको क्या पता, ठीक है। ये भी पता होना चाहिए कि हाँ ये इंग्रेडिएंट्स का ये इसका मूल रॉ मटेरियल क्या है। जब तक वो नहीं पता होगा तब तक तो कैसे बच पाएंगे। एकदम बोलते ना बाल की खाल निकालना, वो सबसे बढ़िया है, बाहर का नहीं खाना। खैर चलिए, तो अपन बात कर रहे हैं ये सारे, अब मैं ये चीज बोल रही हूँ, अब बहुत सारे जीव हैं, अपने आप को कैसे हम, जैसे कोई मूल्यवान चीज वस्तु तो मिली है, इतना सब दस दुर्लभ चीजें अपन को मिला है, तो मूल्यवान चीज आपको कोई दो गिफ्ट दिया हाथ में, गिफ्ट नहीं वो अपनी दो वस्तुएं दी और एक दोनों की दोनों रेप रेप किया हुआ है। एक के लिए बोलता है ये बहुत प्रीसियस चीज है, बहुत ज्यादा प्रीसियस है और मैं दस दिन के लिए बाहर जा रही हूँ और आप इसको संभाल के रखना। और एक के लिए बोलता है ठीक है इसको रखना लेकिन इतना कोई प्रीसियस नहीं है। क्या करेंगे आप उस प्रीसियस को, क्या करेंगे? बहुत संभाल के रखेंगे, शायद अपनी चीज को भी इतना संभाल के नहीं रखेंगे, खोलेंगे भी नहीं, आप खोल के भी नहीं देखेंगे, लेकिन उसको संभाल के रखेंगे, ठीक है। ऐसे ही हमको क्या मिला है कि मनुष्य जन्म इतना प्रीसियस चीज, इत, तो मूल्यवान का हमेशा क्या करना चाहिए, व्यक्ति को मूल्यांकन करना चाहिए, मूल्यवान का मूल्यांकन करना चाहिए कि इसको मैं कैसे यूज करूं। अब जैसे जस्ट थिंक करो, आप अच्छे कपड़े खरीद के लाए हैं, सबसे ज्यादा आपका कीमती कोई वस्त्र है और नॉर्मल कोई प्रोग्राम है, उसको पहन के जाते हैं क्या? कहाँ जाएंगे?
ओकेजन कैसा है। एक देखो, इस बात पे एक बात बताऊं, एक व्यक्ति था जिसने इतनी कीमती वस्त्र उसने खरीदे थे, कोई भी ओकेजन होता ना उस वस्त्र को निकालता और सोचता ये ओकेजन तो ये वस्त्र के लायक नहीं है, ठीक है। जब भी कोई भी बड़ा फंक्शन पार्टी होता उसको निकाल होने के बाद क्या सोचा, उसको पहनाया बेचारा, इतना मुश्किल से इतना कीमती वस्त्र उसने लाया था, तो सबसे बड़ा ओकेजन कौन सा हो गया, मरने के बाद उसको पहनाया गया। खैर मैं बात कर रही थी ओकेजन देखते हैं भाई, इतना कीमती इतना मूल्यवान है, उसके लायक ये है या नहीं है। अब हमको ये सोचना है कि हमको ये जो मूल्यवान मिला है, हम जो भी एक्टिविटी, जो भी एक्शन, जो भी क्रिया कर रहे हैं वो इस मूल्यवान शरीर से करने लायक है या नहीं। आप लोग कोई बहुत पढ़े लिखे हैं, ठीक है, और उनको काम यदि देंगे कि भाई यहाँ के दरी उठाने का आपको ड्यूटी है, ठीक है विशाल जी, यदि आपको दरी उठाने की ड्यूटी देते हैं तो आप क्या बोलेंगे? कर लो,
ठीक
हैं,
हाँ तो
करते हैं सब करते हैं।
सब करते ही हैं।
वरना में सब सब काम करते ही है।
इंसान ये देखता है कि भाई मैं इस लायक नहीं हूँ, या मेरा जो है,
इंडिया में ज्यादा इंडिया में हाँ मोस्ट ऑफली ऐसे लोग सोचते नहीं है, करते हैं।
इंडिया में ज़्यादा
यहाँ पे तो सारे काम सब जनों को करने ही पड़ते हैं।
काम के बारे में।
घर में तो कर लेते हैं
वरना में बाहर भी करते हैं, बाहर भी करते
और बाहर थोड़ा,
नहीं प्रैक्टिस करके आज
हैं।
हाँ,
होता है।
हम्म, बाहर
लेकिन प्रतिष्ठा में प्रतिष्ठा में सब थे, सबने सबने दरिया भी उठाई, सबने टेबल
वो, वो अलग बात है। देखो एक तो डेली रूटीन में यदि आपको कोई छोटे मोटे काम हमेशा के लिए ड्यूटी के तौर पे दे दिया जाए, इंसान को मन में हर्ट होगा कि भाई मैं तो प्रेसिडेंट पोस्ट के लायक हूँ और शुभम जी से मैं कोई कम नहीं हूँ, मुझे ये पोस्ट कैसे दिया, है ना। विकल्प आने की बहुत संभावना है। तो खैर मैं बात कर रही थी मूल्यवान का, जैसे आचार्य सिंह ने एक बार प्रवचन में एक बात फरमाई थी। आचार्य सिंह ने कहा कि यदि कोई भी साधु संत समणी, ठीक है, यहाँ भी देखो एक ग्रुप लीडर होता है साथ में, जैसे यहाँ अपन बाहर दो रहते हैं, इंडिया में चार का भी ग्रुप होता है, ज्यादातर होते हैं। आचार्य सिंह ने एक बात फरमाई थी कि भाई यदि कोई योग्य है, बहुत ज्यादा टैलेंट है, बहुत ज्यादा योग्य है, और हम उसको किसी के साथ देते हैं, उनको ग्रुप लीडर, उनका, उनकी जो भी योग्यता है उसका मूल्यांकन नहीं करते हैं, तो ये कमी किसकी है? आचार्य सिंह ने कहा ये हमारी कमी है, हम उसका मूल्यांकन नहीं कर पा रहे।
तो जो मैं, मेरा कहने का मतलब इतना ही है, जो मूल्यवान चीज मिला हुआ है उसका हम क्या करें, मूल्यांकन करें। बस ये सोचो, ये दस दुर्लभ जो चीज है इसको किसमें हमको यूज करना चाहिए। सिर्फ खाना बनाना, खाना, बस इतने से चीज में। और क्या करते हैं? और परिवार का सार संभाल, और क्या करते हैं बोलो? बच्चा, परिवार, जॉब, इसके अलावा कुछ भी और थर्ड चीज होता है? ज्यादा से ज्यादा थोड़ा सा लॉन्ग वीकेंड मिल गया, कहीं घूमने चले गए। सही है गलत है? अपने लिए कुछ नहीं करते। और जब तक बच्चे छोटे हैं तो मैं तो सोचती हूँ अपने बारे में सोचना ही भूल जाते हैं, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये थिंकिंग ही दिमाग से डिलीट हो जाता है। चलिए ठीक है, आज थोड़ी सी चर्चा की है। आयुष्य यदि आज आप लोगों को बताना है, एक इंद्री का आयुष्य कितना होता है, दो इंद्री का कितना, तीन इंद्री का कितना, चतुर् इंद्री का कितना और पंच इंद्री का कितना बताना है। या आज से अपन एक बुक शुरू कर रहे हैं, तीन बातें ज्ञान की। कितनी बातें हैं इसमें? सिर्फ तीन बातें हैं, है ना। और ये बुक आधारित है अपने ठाणम सूत्र, जिसमें तीसरा अध्ययन तीन तीन बातों का है। बहुत अच्छा है कि क्या क्या चीज तीन तीन होता है। जैसे सबसे पहला चैप्टर है योग। योग कितने होते हैं? तीन, मन वचन काया। उसका काम क्या है, उसको किस रूप में यूज करते हैं, किस रूप में यूज करना चाहिए। छोटे छोटे चैप्टर हैं जो अपन इस सेशन में चर्चा करेंगे। पहले आप लोगों की कोई जिज्ञासा है तो आप लोग पूछ सकते हो, किसी की कोई भी जिज्ञासा हो।
लास्ट पत्थर का आप बोले थे
हम्म,
काय आपका अंतिम आयु आपने पूछी थी।
पत्थर, पत्थर का क्या बोल रहे हैं?
पृथ्वी काय जीव की आयु आयुष्य।
हाँ, अच्छा, सबका, सबका आयुष्य कितना क्या है? आप क्या पूछ रहे हैं? हाँ
पत्थर भी होता है तो वो तो पत्थर तो हमेशा वैसे ही रहेगा वो तो वो उसका वो जन्म कैसे हुआ?
हाँ हाँ,
मतलब वो तो परमानेंट नहीं है।
हम्म, ठीक है।
जन्म और मृत्यु कैसे होता है?
आपको ये पता है पत्थर बढ़ता भी है घटता भी है, ये पता है आपको, है ना?
हाँ।
पत्थर जैसे पहाड़ है, पहाड़ है, ये साइंस ने भी प्रूफ कर दिया है कि पहाड़ बढ़ते भी हैं, जीव की परिभाषा जहाँ हम करते हैं, जीव कौन, ठीक है, तो उसमें बहुत सारे परिभाषाएं हैं, जिसमें सेंसेशन, सेंसेशन होता है वो जीव है, जो चलता फिरता है वो जीव है, ठीक है। अब चलता फिरता है तो दिख जाएगा, सेंसेशन अपन को पता नहीं चलेगा, पहाड़ पेड़ ये सबको कैसे जीव मानेंगे। तो तीसरी परिभाषा दी गई जो बढ़ता है और जो घटता है, तो पहाड़ बढ़ता है, ठीक है, तो इसलिए पहाड़ अपने आप में जीव है, तो पृथ्वी काय का जीव है पहाड़ जो है। अगला अपना जो आएगा काया छ, तीसरा बोल क्या है अपना, पहला बोल गति चार, दूसरा बोल जाति पांच, तीसरा बोल, एक बार वापस जोर से बोल देंगे आप लोग, पहला बोल, दूसरा बोल, तीसरा बोल, इतना तो पक्का हो गया, ठीक है। तो काया छ में अब विस्तार से अपन चर्चा कर सकते हैं, पृथ्वी का, आपका है, तेजस का है, वायु का है, वनस्पति का है, त्रस का है। तो ये भले अपन अगले सेशन में करेंगे। तो इनका जो सुमन जी का जो प्रश्न है, पृथ्वी काय जीव है कैसे, ऐसे
हाँ
मतलब कब उसके अंदर जीव आया है ना।
हाँ ये उसका आयुष्य बहुत लंबा होगा।
हाँ, बाईस हजार, देखो ये जितने भी जीव है ना, आप ढूंढ के लाए हैं लगता है, बोल दो बोल दो बोल दो। अच्छा,
बाईस हजार वर्ष है पृथ्वी काय का, काय का सात हजार वर्ष है।
पृथ्वी काय का, राइट, ठीक है,
तीन तीन रात तीन दिन रात।
ठीक है,
तो तीन अघोर रात्रि हुई, तीन दिन हो।
हाँ ठीक है,
वायु का।
बहुत सुंदर, अच्छा उत्तर लेके आए हैं सब, ठीक है। तो हाँ
वो गुनगुना पानी और नॉर्मल पानी का
हाँ, वो पानी की भी बात आई थी, ठीक है, ठीक है। तो एक बार ये आयुष्य तो आपने अच्छा बताया, और ये आयुष्य के बारे में आगे और बता देंगे। जो, जो और एक प्रश्न था, सचित्त और अचित्त, पानी को अपन सचित्त पिए या अचित्त पिए, अचित्त करने से भी जीव हिंसा हो रही है, तो अचित्त करके क्यों उपयोग में लेते हैं। जीव जो भी है, एक इंद्रिय से लेकर के पंचेंद्रिय तक सब जीव की अपना इमोशंस होता है, जिसको हम जैन टेक्निकल वर्ड लेसिया शब्द भी बोलते हैं अपन, सबकी अपनी लेसिया है, ठीक है। लेसिया ज्यादातर अप्रशस्त की संभावना है, कृष्ण, नील और कापोत। तो हम, हम यानी कोई भी, जैसे कोई भी चीज अपन उपयोग में ले रहे हैं, वनस्पति को ले रहे हैं या अपकाय को, पानी को ले रहे हैं, जो भी इंटेक कर रहे हैं, हम सिर्फ वो चीज को नहीं कर रहे हैं इंटेक, हम क्या करें, उनके इमोशंस को भी इंटेक कर रहे हैं। ठीक है, अब वो कृष्ण लेसिया वाला है तो आप क्या कर रहे हैं, कृष्ण लेसिया को भी साथ में आपके भीतर जा रहा है। थोड़ा सा इसका विस्तार से करना है चर्चा, तो मैं सोचती हूँ अगले सेशन में इसको अपन चर्चा कर सकते हैं। और किसी की कोई जिज्ञासा हो तो पूछ लो, क्योंकि ये थोड़ा सा डिटेल में है और आप लोग यदि हलचल में आ गए हैं तो पूरी समझ में बात नहीं आएगी। है कुछ? ठीक है, देखो एक चीज मैं।